नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं आपके साथ वंदना। उत्तर प्रदेश सहित पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, जिसके तारीखों की घोषणा अब चुनाव आयोग ने कर दिया है, जिसको लेकर अब उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने भी ट्वीट कर इस पूरे जो तारीखों की घोषणा हुई है और जो भी नई जानकारी चुनाव आयोग ने साझा की है, उन सभी जानकारियों के साथ साथ चुनाव की तारीखों की का भी स्वागत किया है। जी हाँ, योगी आदित्यनाथ जो कि फिलहाल उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने एक ट्वीट के माध्यम से चुनाव आयोग के सभी फैसले का स्वागत करते हुए क्या कुछ कहा है, आइए हम आपको बताते हैं विस्तार से। बता दें कि यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट कर कहा है कि लोकतंत्र के महापर्व में प्रदेश के चुनाव की तिथियों की घोषणा का स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी डबल इंजन की सरकार की उपलब्धियों के आधार पर जनता जनार्दन के आशीर्वाद से प्रचंड बहुमत की सरकार बनाने में सफल होगी। बता दें कि लोकसभा चुनाव के सेमीफाइनल कहे जा रहे उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों के चुनाव का ऐलान निर्वाचन आयोग ने कर दिया है। 403 विधानसभा सीटों वाले उत्तर प्रदेश में सात चरणों में मतदान होगा। इसके अलावा उत्तराखंड, गोवा और पंजाब में 14 फरवरी को एक ही राउंड में मतदान होना है। मणिपुर में दो चरणों में 27 फरवरी और 3 मार्च को वोटिंग होगी, तो वहीं उत्तर प्रदेश में पहले राउंड की वोटिंग 10 फरवरी को होगी। उसके बाद दूसरे चरण का मतदान 14 फरवरी को होना है। 20 फरवरी को तीसरे और 23 तारीख को चौथे राउंड की वोटिंग होगी। 27 फरवरी को पांचवें और 3 मार्च को छठे और 7 मार्च को सातवें राउंड का मतदान होना है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा ने बताया है कि 10 मार्च को सभी पांच राज्यों के नतीजों का ऐलान किया जाएगा। यूपी समेत सभी पांच राज्यों में वोटिंग का समय एक घंटा भी बढ़ा दिया गया है। इसके अलावा सभी राज्यों में 15 जनवरी तक किसी भी तरह की rally, road show, bike rally, नुक्कड़ सभाओं पर रोक लगा दी गई है। सिर्फ वर्चुअल कैंपेन की ही अनुमति होगी। 15 जनवरी के बाद हालात की समीक्षा किया जाएगा। यदि कोरोना नियंत्रण में होता है तो फिर कुछ और छूट दी जा सकती है। चुनाव की समाप्ति के बाद किसी भी तरह के विजय जुलूस पर भी रोक होगी। तो कुछ इस तरीके से एक तरफ जहां चुनाव आयोग ने दिल्ली में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पांचों राज्यों में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उसके तारीखों की घोषणा कर दिया है, तो वहीं दूसरी ओर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने भी इन सभी तारीखों की जो घोषणा हुई है उसका स्वागत किया है और आने वाले समय में चुनाव के बाद एक बार फिर योगी सरकार का नारा भी दिया है। यानी कि योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि जो तारीखों की घोषणा हुई है उसका हम स्वागत करते हैं और एक बार फिर से डबल इंजन सरकार ही यूपी में बनेगी। तो फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही खास जानकारी के लिए देखते रहे News4Nation. धन्यवाद।